संस्कृत का प्रथम पाठा सुभा सिताने पढ़ाने जा रही हूँ सुभा सिताने इस शब्द का अर्थ है सु भाषित ये दो शब्दों से मेल से बना है सु का अर्थ है सुंदर, मधुर और मीठा और भाषित का अर्थ है वचन इस प्रकार सुभाषित का अर्थ है सुंदर, मधुर, वचन इस पार्ट में सुक्ति मंजरी, नेटी दशकम, मनुस्मर्ती, शिशुपाल वधन, पंचितंतरम से रोचक और विचारों को उभारने बाले इशलोकों का संग्रह किया गया है। यह जो हमारी पुस्तके हैं सुक्ति मंजरी, नेटी शतकम, मनुस्मर्ती, शिशुपाल वधन, इन सभी पुस्तकों में से एक एक दो दो शलोक इस पार्ट में लिये गए हैं जो इस प्रकार हैं। पहला शलोक गुढ़ा गुणिशो गुढ़ा भवन्ती ती निर्गुढम प्राप्त भवन्ती दोशाहा सुस्वादुतोया प्राभवन्ती नध्या समुद्रम साधा भवन्ते फेया। तो अभी मैंने इसका सास्वर गायन किया अब इसका हम अन्वे करके अर्थ बताएंगे। गुढ़ा गुढ़ेंशो गुढ़ा भवन्ती के निर्गुढम प्राप्त भवन्ती दोशाहा गुढ़ा गुढ़ेंशो गुढ़वान व्यक्तियों में। गुढ़ा भवन्ती गुढ़ होते हैं। इसमें पहली लाइन ने बताया है कि जो गुढ़ हैं वो गुढ़ेंशो गुढ़वान व्यक्तियों में ही गुढ़ा भवन्ती गुढ़ होते हैं। जो गुढ़ों से युक्त होते हैं जिन में बहुत सी अच्छाईया होते हैं। ऐसे गुढ़ गुणवान व्यक्तियों में बहुत सारे गुण होते हैं। किन्तु ते निर्गुणम प्राप्त भवन्ती दोशा। किन्तु जब यही किन्तु गुणहीन व्यक्ति निर्गुण गुणहीन व्यक्ति को प्राप्त मने पाकर। गुणहीन व्यक्तियों के संपर्प में जब चले जाते हैं ऐसे व्यक्ति तो ये गुण भवन्ती दोशा। हमारे दोश में बदल जाते हैं। सू स्वादु तोया, प्राभवन्ती नध्या, समुद्रमसाद भवन्तपेया, नध्या मने नदिया, जैसे नदिया हैं, सू स्वादु तोया, सू स्वादिष्ट तोया जलसे, स्वादिष्ट जलसे युक्त होकर प्राभवन्ती पहाडों से परवतों से निकलती हैं, वो स्वादिष्ट जल को ग्रण करके प्राभवंति पहाडों से निकलती हैं किन्तु समुद्र में साध समुद्र समुद्र में आसाध्य मने पहुँच कर परन्तु वही नदियां समुद्र में पहुँच कर भवन्त्य पेहा, पीने योग, भवन्त अपेक्छा, पीने योग नहीं रहे जाती है शुरू से गुणा गुणेंचु गुणा भवन्ती, जो गुण होते हैं, वो गुणवान व्यक्तियों में ही गुण होते हैं ते निर्गुणम प्राप्त भवन्ती दोशा, परन्तु निर्गुण, गुणहीन व्यक्ति को प्राप्त करके ये जो गुण है, वो दोश में बदल जाते हैं कितना भी यक्ति गुणी क्यों ना, लेकिन जब वो बुरे लोगों में रहता है, तो उसके सारे गुण दोश में बदल जाते हैं सू स्वादू तोया, प्राभवन्ती नद्या, जैसे जो नदियां हैं, उनका पानी बहुत स्वादिष्ट होता है, मीठे जल से युग तो थी हैं, लेकिन वो पहार से निकलती हैं उस समय, लेकिन समुत्र मा साथ, परन्तु जब वो समुद्र में पहुच जाती हैं, तो भ सूरियांगे उसमें पहुचकर खारी हो जाती हैं, इसलिए वे भी पीने यूग नहीं रहती हैं, इसका भाध ये हैं कि संगती में हमारे गुण हैं, उनका विकास होता है, किन्तु जब हम कू बुरी संगती कर लेते हैं, तो वही जो हमारे गुण हैं, वो दोश में बदल जाते हैं पहला हूग गया अब हम देखेंगे दूसरा साहित संगीत कलाविहीना साक्षात पशू पुच्छ पिशाण वीना त्रणनम नाखादान अपी जीव माना तद भाग धैयम परम पशू नाम अब इसका सास्वर पाचन किया अब इसे दीखेंगे साहित संगीत कलाविहीना इसमें बताया है कि जिस व्यक्ति में ना साहित हो संगीत ना संगीत हो ना कला और ना ही किसी प्रकार की कोई कला या कुशलता हो मतलब कोई ज्यानी नहीं हो साहित कोई पढ़ाई का ज्यान नहीं किसी प्रकार की संगीत में कोई रुची नहीं और ना ही कला, कोई कला कुशलता, किसी कार्य में कुशलता नहीं हूँ ऐसे बिहिन, ऐसे लोग इन सभी चीजों से रहित है साक्षात पशु, वास्तब में पशु के ही समान कहलाते है पुछ, विशान, हीन, सिर्फ उनके पुछ मने पुच, और विशान ही उनका अरत होता है बस पुच और सिंग इसे रहित ही होते हैं, लेकिन वैसे साक्षात पशु के समान ही कहलाते है जिनके पास ना साहित है, ना संगीत है और ना कला इन सब से जो मनुष्य रहित हैं वे साक्षात पशु, साक्षात वास्तव में पशु के समाने पुछ विशान हैं, बस उनके पूछ और सींग ही नहीं हैं, क्योंकि पूछ और सींग पशु के होते हैं, त्रणम ना खात नपी, त्रणम घास, जो घास ना खाते हुए भी, ऐसे मनुष्य क्या हैं, घास ना खाद न पी, घास ना खाते हुए भी जीवमाना जीवित हैं, ऐसे मनुष्य जो हैं वो घास नहीं खाते हैं, भोजन तो करते ही हैं, भोजन ही करते हैं, अन्य मनुष्यों की समान वो भोजन ही करते हैं, घास नह पशुनाम परम पशुनाम का ये तो परम भाग्य धेयम सवभाग्य है कि ऐसे व्यक्ति घास फूस नहीं खाते बलकि स्वादिष्ट भोजन करते हैं क्योंकि अगर व्यक्ति भी खास खाने लगते तो फिर पशुनाम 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 का ही परम भाग्य धेयम सवभाग्य है कि ऐसे जो मनुष्य हैं जो पशू की श्रेनी में तो आते हैं लेकिन घास नहीं खाते हैं तो इसमें बताया है कि साहित में जिनकी रुची नहीं है ना संगीत में ना कला में ऐसे मनुष्य मनुष्य नहीं होते हैं इनका जीवन पशू के समान ही होता है जो पशु के समानी जीवित रहते हैं पीसरा लुपधर्से नश्यती यशाहा पिशुनस्य मैत्री नश्ट करियस कुलंपरस धर्महा विद्याफलं व्यसनेना करपनस्य सौख्यम राज्यम परमत्य सचिसस नराधिपत इस कावी सास्वर गायन करेंगे हम इस परकार लुपधर्से नश्यती यशाहा पिशुनस्य मैत्री नश्ट करियस कुलंपरस धर्महा विद्याफलं व्यसनेना करपनस्य सौख्यम राज्यम परमत्य सचिसससे नराधि पस्यम लुपधस्य लोभी का यश्यती नश्यती यश्यती यश्यती होते हैं पिशुनश पिशुनश चुगल खोर और मैत्री मित्रता जो चुगल खोर होते हैं चुगली करते हैं अपनी मित्र की बात यहां वहां करते हैं ऐसे चुगल खोर की मैत्री मित्रता समाथ हो जाती है नश्ट क्रियस, कुल अर्थ परस्ट, नश्ट क्रियस, क्रियस का उता कार्य, जो कार्य नहीं करते हैं, आलसी होते हैं, ऐसे लोगों का कुल परिवार नश्ट समाथ हो जाते हैं, कार्य नहीं करते हैं, आलसी रहते हैं, तो धीरे धीरे उनका परिवार भी समाथ हो जाते हैं, अर्थ परस से धर्म अर्थ अर्थ का अर्थ है धन और जो धन को परस से अधिक महत्व देते हैं जो धन को ही अधिक महत्व देते हैं ऐसे लोगों का धर्म समाप्त हो जाता है विद्ध्या फलम वैशनना वैशन बुरी आदत वाले वैशनना का अर्थ होता है बुरी आदत वाले जो लोग होते हैं उन्हें अपनी विद्ध्या का फल नहीं मिलता है किरपनस कंजूस और जो कंजूस होते हैं सौख्यम उन्हें कभी सुख प्राप्त नहीं होता है क्योंकि वो धन के लालच में लगे रहते हैं। धन को जमा करने के लिए इस सोच में इसलिए कभी भी वो सुखी नहीं रह पाते हैं। राज्यम प्रमद सच्वस नराधिपत प्रमद सचिव सचिपकार्थ है मंत्री और प्रमद प्रमद जो अपने कर्टब से विमुख मंत्री हैं। ऐसे मंत्री जो प्रमद सच्वस कर्टब से विमुख मंत्री हैं जो अपना कार लगन से नहीं करते हैं। इस कारण नराधिपत उस राजा का राज नश्यती नश्ट हो जाता है। उस राजा का राज भी नश्ट हो जाता है। कि जो मंत्री कार धंसे नहीं करते हैं तो ऐसे नराधिपत ऐसे राजा का राज समापत हो जाता है। लुबधस्य नश्यतियस, लालची व्यक्ति का यश्य नश्ट हो जाता है, पिशुनस्य, जुगल खोर की मित्रता और आगे, नश्ट क्रियस्य जो कारे नहीं करते उनका कुल, परिवार नश्ट हो जाता है, अर्थ परस धर्म, जो अर्थ को धन को अधिक महत देते, उनका ध भर्म विद्या फलं व्यशन और बुरे कार्णियां को जो करते हूं की विद्या का फल। करप्रणस्त सौक कंजूस का सौक्यम सुख नश्ट हो जाता है। प्रमद सचवस जो प्रमद राजा होते अपने कर्टब से विमुख सचवस ऐसे मंतरी के कारणी नराधिपत उस राजा का राज्य समाप्त हो जाता है। भाव यह है कि यदि यस चाहिए तो व्यक्ति जालच ना करे। मित्रता चाहिए तो चुगल खोर ना हो और धर्माचरन करना हो तो धन लाप को अधिक महत्र ना दे। विद्या का फल प्राप्त करना हो बुरी आदतों से बचें। जीवन में सुख चाहिए तो कंजूस ना हो और यदि राजा को अपनी सत्ता बनाए रखनी है तो मंत्री को कर्तब्य के प्रती लापरवह नहीं होना चाहिए। आगी का हम नहीं होना चाहिए।